ही करते हैं। लोग धीरे धीरे जिनको जुड़ना होगा जुड़ते रहेंगे। मेरा रिसर्च का टॉपिक थर्ड जेंडर कम्युनिटी पर है। उससे पहले मैंने एमफिल किया हुआ है 2017 में। यमदीप एक उपन्यास है जो आया था 2002 में, और उस उपन्यास पर काम करने से पहले मेरे विश्वविद्यालय में उस ऐसे किसी विषय पर काम नहीं हुआ था। और माफ़ करना, मेरी तैयारी आज कुछ अच्छी नहीं है, सोच कर नहीं बैठे थे कुछ भी, तो शायद थोड़ा सा टाइम भी लूँगी मैं कनेक्ट होने में। आज का विषय है हाशिए का विमर्श और किन्नर समुदाय। जब भी हम लोग हाशिए की बात करते हैं तो हमारे जहन में सबसे पहले दलित और स्त्री आते हैं, और जाहिर सी बात है स्त्री विमर्श सबसे पहले आया। और उसका रीज़न भी था कि स्त्री को मोटिवेट करने के लिए जो चाहिए था, एक पावर, एक रिसोर्स जो चाहिए था, वो शायद सबसे पहले मिला। और उसके बाद दलित विमर्श की पृष्ठभूमि बननी शुरू हुई। किन्नर विमर्श, कोई विमर्श मुझे लगता है कि अभी तक नहीं है, जब तक कि वो लोग खुद अपनी बात नहीं कहते हैं। और जब मैं दो हज़ार सत्रह में, दो हज़ार सोलह सत्रह में मैंने इस टॉपिक पर काम करने के लिए चूज़ किया, तो मेरे पास कोई मटेरियल या कुछ ऐसा बना बनाया एक खाका या कुछ ऐसा पका पकाया माल कुछ नहीं था। मुझे ढूंढना था, या मतलब ढूंढने के ढूंढने के एक प्रक्रिया में मुझे बहुत सारी चीज़ें मिली, कुछ लोगों की हेल्प भी मिली। और फिलहाल वो थीसिस के रूप में आया 2017 में, और अभी वो बुक के फॉर्म में भी उपलब्ध है अमन प्रकाशन से। तो किन्नर समुदाय की बात करते हैं तो हम पाते हैं कि मतलब हिंदु हिंदुस्तान में बहुत आ, एक अच्छी खासी ठीक ठाक संख्या में उपलब्ध हैं लोग, और कोई इतना अलग सा डाटा नहीं है। और मुझे समझ में नहीं आ रहा कि साहित्य, जब मैं जो मैंने जो काम करना शुरू किया वो साहित्य के संदर्भ में शुरू किया। साहित्य के साथ चलते हुए ही मुझे बाकी चीज़ें पढ़ने, सुनने, देखने, समझने, जानने को मिली। इस विषय से मैं जुड़ी हुई हूँ 2011 से। बहुत सारे न्यूज़पेपर की कटिंग्स और हेडलाइंस और कुछ कुछ एक्टिविटीज़ के साथ में। उसके पहले मेरे पास ऐसा कुछ नहीं था कि मैं उनको लेके कुछ ऐसा थ्योरेटिकल काम कर सकूं या प्रैक्टिकल उनके साथ जुड़ सकूं। एक बहुत अलग सा समाज है।
बहुत थोड़ा सा बंद है, थोड़ा सा हेजिटेट है और थोड़ा सा कटा हुआ है, थोड़ा सा क्या बहुत ही ज़्यादा कटा हुआ है। मैं बेसिकली बात करूंगी आज मैं अपनी किताब को लेके, अपनी रिसर्च को लेके, अपनी अपनी थीसिस, अपनी डिसर्टेशन को लेके जो मैंने एमफिल में काम किया है। एक जब सोशियोलॉजिकल स्टडी की हम बात करते हैं या सोशियोलॉजी की बात करते हैं, मैंने जितना पढ़ा है, जब मैं ग्रेजुएशन में थी मैंने तब से सोशियोलॉजी पढ़ी है, तब से लेके अभी तक मुझे सोशियोलॉजी में भी वो चीज़ मिली नहीं है। लाइक like, कुछ थ्योरी या कोई रिसोर्स या कुछ बुक या कुछ ऐसी चीज़ जिस पे हम लोग बात कर सकें या जिसको हम एज अ रिसर्च रिसोर्स रख सकें। 2014 में या 2016 में, 2017 से उससे पहले तक कुछ खास किताबें नहीं थी। और अभी हम जब hindi literature की बात करते हैं, जिस क्षेत्र से मैं आती हूँ उसकी जब हम बात करते हैं तो मैं देखती हूँ कि कुछ खास मटेरियल उपलब्ध नहीं है। या इंग्लिश में भी जब हम भारतीय साहित्य की बात करते हैं, भारत भारत में रचित जो अंग्रेजी साहित्य है, जब भी उसकी बात करते हैं तो खुशवंत सिंह की दिल्ली के अलावा मुझे एक आध किताबें लाइक दयानिता सिंह की माई सेल्फ मोना अहमद के अलावा, जो कि काफ़ी बाद में लिखी गई है और बहुत महंगी किताब है, मैं उसको <laughs> परचेस नहीं कर पाई। उसके अलावा एक आध किताबें और पाती हूँ मैं। बाकी जो साउथ इंडियन कुछ अच्छे कैरेक्टर्स रहे हैं, अच्छे लोग रहे हैं, उनकी या तो ऑटोबायोग्राफी है या तो वो उनकी मूल भाषा में लिखी गई है जो ट्रांसलेटेड है Hindi के लिए। और सबसे बड़ी विडंबना यह है कि Hindi जो ट्रांसलेशन करते हैं, दूसरी भाषाओं से लेके आते हैं, वो मशीनी ट्रांसलेशन तो करते हैं, लेकिन उसके मौलिक जो उसके भाव होते हैं उनको ट्रांसलेट कर पाने में वो उतना सफल नहीं होते, तो वो थोड़ा सा तकलीफ दे है। दिल्ली का हालांकि उषा महाजन ने किया ट्रांसलेशन, उन्होंने काफ़ी अच्छा ट्रांसलेशन किया है। 2017-16 में जब मैं इस टॉपिक पे काम करने के लिए या मैं रिसर्च का जब टॉपिक ढूंढ रही थी तो मुझे लग रहा था कि मुझे कुछ अलग करना चाहिए। Hindi में कुछ ऐसा उपलब्ध नहीं था, मराठी या तमिल में या तेलुगु में या कुछ थोड़ी बहुत चीज़ें बांग्ला में जो उपलब्ध थी। अनूदित साहित्य पे काम करने का मतलब था कि मैं तुलनात्मक लिटरेचर पे काम करूं, जो कि उपलब्ध ही नहीं था, तो मैं काम कैसे करती। जो मुझे पहले किताब मिली पढ़ने के लिए वो थी गुलाम मंडी निर्मला भुराड़िया के। उसको पढ़ने के बाद मुझे मैंने पाया कि एक पर्टिकुलर, जब मैं एक पर्टिकुलर समाज की बात करूं या किन्नर समाज की बात करूं तो उसमें सिर्फ किन्नर समाज नहीं था, उसमें किन्नरों के अलावा स्त्री विमर्श भी था, उसमें ह्यूमन ट्रैफिकिंग भी थी, उसमें नशाखोरी भी थी, उसमें बॉलीवुड या जो आ, बहुत सारा ये उलझा हुआ तंत्र है ये बॉलीवुड का, एक सेलिब्रिटी का जो मेंटल जो हरासमेंट है, जो बर्डन है, जो उनका कोकून है, वो बहुत सारी चीज़ें थी जो वहाँ पे थी। एक समाज का जो भागती दौड़ती ज़िंदगी का जो बर्डन है, जिसको आज के टाइम पे लोगों का जो डिप्रेशन है, वो बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी। उसके अलावा हम एक तरफ देखते हैं चकाचौंध वाली दुनिया, एक तरफ देखते हैं कि छोटी छोटी कोठरियों में घुसी हुई औरतें प्रोस्टिट्यूट होने के लिए या एड्स से लड़कर मरने के लिए विवश हैं, उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है जीने का, या उनके अनवांटेड जो उनके बच्चे हैं उनको पालने के लिए उनके पास मजबूरी है कि वो प्रोस्टिट्यूट हों या वो ट्रैफिक की जाएं या एड्स से बीमार होकर वो मर जाएं। बहुत सारे ऐसे उसमें थी। तो मुझे मेरे सुपरवाइज़र ने बोला कि तुम इस टॉपिक पे काम तो करोगे लेकिन ये बहुत विभाजित हो जाएगा, इस पे काम करना तुम्हारे लिए बहुत हेक्टिक हो जाएगा। तो मेरे पास उन्होंने बोला कि कुछ और किताबें तुम पढ़ो, दो तीन और अच्छी जिस उपन्यास हैं जो तुम पढ़ सकती हो, उसके बाद तुम डिसाइड करो। डॉक्टर अनुसुईया त्यागी का मैं भी औरत हूँ, या महेंद्र भीष्म सर का किन्नर कथा, या उसके बाद मुझे जो उन्होंने लास्ट ऑप्शन दिया वो बोला कि तुम पढ़ सकती हो यमदीप है नीरजा माधव का, और शायद वो पहला उपन्यास है, शायद ही उन्होंने बोला क्योंकि कंफर्म नहीं था। उससे पहले एक दो कहानियाँ आई थी, उससे पहले रविन्द्रनाथ टैगोर ने बांग्ला में कुछ कहानियाँ लिखी थी, उससे पहले उसके दौरान में ही पांडे बेचन शर्मा उग्र की शायद एक कहानी जो थोड़ी बहुत मिलती जुलती थी, या शिव प्रसाद सिंह की कहानी थी, एक राही मासूम रजा की एक कहानी थी। तो ऐसे कुछ गिनती का लिटरेचर था जो मेरे सामने उपलब्ध था, जिस पे मैं एमफिल या पीएचडी करना चाहूँ तो मैं नहीं कर सकती थी। और ये दुर्भाग्य की बात है कि एक हज़ार सालों का हिंदी साहित्य का इतिहास जो हम लोग बार बार रिपीट करते रहते हैं, इतना रिच है, इतना रिच है, इतना रिच है, लेकिन उस रिचनेस के बीच में मुझे कहीं भी ये मटेरियल नहीं मिला, कहीं वो संवेदनशीलता नहीं मिली कि मैं एक ऐसे समाज के बारे में बात करूं जिसकी आबादी भारत में दस से बारह लाख है, और अगर उस समुदाय की बात करें हम तो कम से कम बीस लाख हैं, और अगर मैं भारत की जनगणना दो हज़ार ग्यारह की बात करूं तो लगभग साढ़े चार लाख है। मुझे एक भी मटेरियल, एक भी किताब, एक भी आर्टिकल, एक भी इंटरव्यू कुछ ऐसा नहीं मिला कि मैं काम करके मैं बोलूं कि नहीं ये बहुत इस रिलायबल है, मैं इस पर ट्रस्ट करते हुए मैं इस पर बात कर सकती हूँ। जब मैंने यमदीप पढ़ा तो मुझे कुछ चीज़ें अलग सी मिली। हालांकि वो मिला जुला उपन्यास था कि जितना ही वो स्त्री विमर्श था उतना वो किन्नर विमर्श था, और किन्नर विमर्श उसको मैं विमर्श कहूँ या जो भी कहूँ, हाँ एक वो लाइन, एक वो लीक बनाता दिख रहा था कि जहाँ से कुछ चीज़ें शुरू की जा सकती हैं। और जब वो उसको पढ़ने के बाद मुझे लगा कि कुछ नई चीज़ें, जब मैं गुलाम मंडी पढ़ रही थी, क्योंकि वो लगभग बारह सालों का या दस सालों का लंबा अंतर था, बारह सालों का ही अंतर था। उससे पहले तीसरी ताली आ चुका था, जिस पे मेरी एक सहपाठी काम कर रही थी उस टाइम पे मेरे साथ ही। और तीसरी ताली पढ़ने के बाद मुझे लगा कि इस टॉपिक पे काम करने के लिए मुझे बहुत ये, जब भी वो एल जी बी टी क्यू की बात करते हैं तो मुझे लगा कि इस पे काम करने के लिए मुझे बहुत ब्रॉड जाना पड़ेगा और ये पीएचडी का टॉपिक होगा और इस पे काम करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि Hindi साहित्य में मटेरियल है ही नहीं काम करने के लिए, और जो मटेरियल है भी ना उनका रिपीटेशन इतना ज़्यादा है कि आप मत, आपको कोफ्त होने लगेगी कि इस पे काम करें या ना करें, या इस पे कुछ लिखें ना लिखें। और ये स्त्री विमर्श या दलित विमर्श या आदिवासी विमर्श के अलग मैं जब इस टॉपिक पे बात करती हूँ तो मैं पाती हूँ कि मुझे खुद चीज़ें रिपीट करनी पड़ती हैं क्योंकि मेरे पास रिसोर्स ही नहीं है कि कुछ और नया मैं बात कर सकूं। एक एक लाइन चली आ रही है, जब माइथोलॉजी की बात करते हैं तो वही एग्जाम्पल्स, जब मैं इतिहास की बात करती हूँ तो वही एग्जाम्पल्स, जब मैं साहित्य और समाज की बात करती हूँ तो वही एग्जाम्पल्स, वही गिनती की चीज़ें। यहाँ पे कुछ वैरायटी की बात नहीं कर सकते आप, कोई मोमेंट की बात नहीं कर सकते आप, कोई ऐसा मोमेंट नहीं है कि जब जहाँ से चीज़ें बदल रही हों या कुछ इस तरीके का। जैसे स्त्री विमर्श है कि हर क्षेत्र की स्त्री, हर क्लास की स्त्री, हर वर्ग की स्त्री, हर अलग अलग तरीके से सोचने वाली स्त्री, या विद्रोह का जो अपना तरीका होता है या अपनी बात कहने का जो अपना तरीका होता है, लड़ने का अपना तरीका होता है, वहाँ यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं दिख रहा है। थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट मिलता है कि अलग अलग जगहों पे काम कर, अलग अलग प्रदेशों में रहने वाले लोग, अलग अलग इलाकों में, अलग अलग गद्दियों के लोग। मैं अभी अपने होम टाउन में थी कुछ टाइम पहले, तब भी मैं वहाँ पे देखा कि वहाँ पे भी इस तरह की चीज़ें हैं, लोगों की मेंटेलिटी है कि कि एक पर्टिकुलर शब्द के साथ उनको बुलाया जाना, जो कुछ अलग अलग हिस्सों में अलग अलग नामों से बोलते हैं। हमारे यहाँ पे उनको हिजड़ा या छक्का बोलते हैं, या दूसरों को गाली देना हो, किसी को कुछ बोलना हो, इंसल्ट करना हो या नीचा दिखाना हो तो उनको हिजड़ा बोल दिया जाता है। या खास करके ऐसे लोगों को भी हिजड़ा बोलना बहुत नॉर्मल है जिनके बच्चे बच्चे नहीं हैं या बच्चे नहीं हो रहे हैं या कुछ दिक्कतें हैं। टिपिकली एक शब्द है कि उसके साथ ही उनकी आइडेंटिटी को आपने बॉन्ड कर दिया है। उसके अलावा ना आप उनको कुछ देखना चाहते हो, ना उनको निकलने देना चाहते हो। आपको मतलब जो हमारी सोच में है कि हाँ व्यक्ति अश्लील है या ताली बजाने तक, एंटरटेनमेंट करने तक, या उनको छेड़ने तक, पत्थर मारने तक, या जब भी एक अल, अलग तरीके का आप टैबू क्रिएट करते हैं, एक अलग तरीके का कैरेक्टर, जैसे वही बात होती है कि दूसरे गोला से आए हुए लोग हैं, या उनको देखने के साथ ही एक अजीब तरीके के मेंटलिटी के साथ हम लोग बात कर करने लगते हैं, या हंसने के लिए, या मैंने देखा है अपनी होम टाउन में कि औरतें मुंह पे कपड़ा रख लेती हैं, या अजीब कुछ अलग तरीके की भाषा शैली में उनका मजाक चलता है, वो चीज़ें थोड़ी सी अलग दिखने लगती हैं। फिर या जब भी पब्लिक प्लेस में हम देखते हैं, हम खुद सहज नहीं हो पाते हैं। लिटरेचर भी बहुत ज़्यादा कॉपरेट नहीं कर पाए इनको बढ़ाने के लिए। या 1871 का जो क्रिमिनल ट्राइब्यूनल एक्ट था, जिसमें लगभग साढ़े चार सौ पाँच सौ जनजातियों को प्रतिबंधित कर दिया गया, जराइम पेशा जनजातियों के तहत उनको बांध दिया गया, उसमें किन्नरों को भी समाहित कर दिया गया, जोड़ दिया गया और किन्नरों को भी बोला गया कि ये भी जराइम पेशा जनजातियां हैं या वो ऐसी जनजातियां जिनका काम इलीगल है, आपराधिक है जिनका रिकॉर्ड, और उनको छोटी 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 बहुत सारी बस्तियों में बांध करके बंद कर दिया गया। उनके पास कोई ऑप्शन नहीं था कि वो काम धंधा करें कैसे और रोजगार कैसे करें, लोगों से जुड़ें कैसे। धीरे धीरे वो कटना शुरू हो गया और लगभग अकेले कानपुर, लखनऊ या उत्तर प्रदेश की बात करें तो 22 से 40 बस्तियों के बीच में उनको बांध दिया गया, या उनको बोलने का या जाने के टाइम पे भी उनके ऊपर लगातार पहरे बिठा दिए गए। और 1860 में जो 377 अधिनियम आया, उसमें समलैंगिकता को प्रतिबंधित कर दिया गया अप्राकृतिक मानते हुए, उसके साथ भी किन्नर समुदाय को बांध दिया गया और न वो बच्चे अडॉप्ट कर सकते थे, ना कोई बच्चा उनके साथ रह सकता था, ना वो अपने फ्यूचर के लिए इस तरह का कोई कदम उठा सकते थे कि हाँ आगे चलकर बुढ़ापे में या कभी उनको उनकी देखभाल करने के लिए कोई ऐसा हो। एक आम धारणा जो प्रचलित हो गई कि किन्नर समुदाय जो है हमेशा लोगों को हिजड़ा बनाने के लिए, छक्का बनाने के लिए वो अपने घरों में किडनैप करके ले जाता है। वो जो डेढ़ सौ साल सौ साल पहले जो एक अजीब तरीके का मैसेज दे दिया गया, या हो सकता है कुछ लोगों के साथ ऐसी घटना हुई हो, पर वो यूनिवर्सल नहीं थी कि मतलब उनका काम ही है कि वो लोगों को हिजड़ा बनाएं, बधिया करें उनका, कॉस्ट्रेटिज्म जिसको बोलते हैं। लेकिन वो एक आम धारणा बन गई कि जैसे ही हम अपने बच्चों को उनको देखते हैं, हम अपने बच्चों को समझा के रखते हैं कि इनसे दूर रहना, क्योंकि इन ये बच्चों को पकड़ के ले जाते हैं और हिजड़ा बनाते हैं। मेरी जानकारी में इतना साल से 2015 से मैं इस टॉपिक पे काम कर रही हूँ, मेरी जानकारी में मुझे ऐसा कहीं पर भी नहीं मिला। अलग अलग प्रदेशों में भी मैं विजिट कर चुकी हूँ और अलग अलग गद्दियों में विजिट कर चुकी हूँ, खास करके उन जगहों पे जहाँ बहुत रिमोट एरिया है, जहाँ पे नाच गाने के अलावा मुझे लगता है शायद उनको नाचने गाने का काम भी नहीं मिलता है। वो कैसे सरवाइव करते हैं वो बहुत तकलीफ देह है, मुझे समझ में ही नहीं आया कि वो तो सरवाइव कैसे करते हैं। बहुत सारे लोगों से जब मेरी बात हुई तो कई सारे इतने इनसेंसिटिव लोग थे जैसे उन्होंने बोला कि तुम्हें आ, क्या मिलेगा हिजड़ों पे काम करके, क्यों करना चाहते हो, क्योंकि वो खुद बदलना नहीं चाहते। तो इस बारे में मुझे थोड़ा सा, हाँ मैं एग्री होती हूँ, क्योंकि वो खुद नहीं बदलना चाहते। दिल्ली में ही मैं एक गद्दी में गई थी और मैंने उनसे बोला कि अगर आप एजुकेशन लेना चाहो तो हमारे पास बहुत सारे रिसोर्सेज हैं जो एजुकेशन के लिए जो काम कर रहे हैं, बहुत सारे एनजीओ है, बहुत सारी संस्थाएं हैं जो काम कर रहे हैं। अगर आप पढ़ना चाहो या अगर आप काम करना चाहो या कुछ सीखना चाहो टैलेंट डेवलपमेंट के लिए, इन चीज़ों के लिए, तो वो लोग इनरोल करते हैं और वो आपको हेल्प करेंगे। उन्होंने बोला, मुझे लिटरली जवाब दिया कि जब तक हमारे जजमान जिंदा हैं, जब तक हमारे जजमान अच्छा खासा हालत में है, तब तक हमें काम करने की ज़रूरत नहीं है, तब तक हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं, तब तक हमें नौकरी नहीं चाहिए, हम अपनी स्थिति में खुश हैं। ये एक जवाब हो सकता है इंडिविजुअल रिप्लाई हो जो मुझे मिला, लेकिन मैं उससे सेटिस्फाइड नहीं थी क्योंकि मैक्सिमम लोग पढ़ना चाहते हैं। जब चित्रा मुदगल के उपन्यास पोस्ट बॉक्स नंबर 203 नाला सोपारा की बात होती है तो हम देखते हैं कि बिन्नी किस तरीके से पढ़ने के लिए अपने आपको हर तरीके के टॉर्चर से गुजारता है, हर तरीके का टॉर्चर उसके साथ होता है, बावजूद वो पढ़ना चाहता है। तो एक जो बदलाव की बात चित्रा जी करती हैं कि एजुकेशन को लेके जो अवेयरनेस होनी चाहिए इस समुदाय में, कहीं ना कहीं वो जो एक इमेज क्रिएट करती हैं बिन्नी के रूप में, विनोद के रूप में, मुझे लगता है उस इमेज को क्रिएट करने से ज़्यादा उसको धरातल पे लाने का टाइम है कि लोगों को एजुकेशन के लिए बात करना चाहिए। एक और बात जो अभी हाल फिलहाल मेरी किसी से हो रही थी और एक न्यूज़, अच्छा न्यूज़ के एडिटर हैं, उनसे बात हो रही थी, उन्होंने बोला कि मुझे एक बात बताओ, कोई किसी के घर में कोई बच्चा पैदा हो, क्या उसकी मर्जी के बिना कोई किन्नर गद्दी का, कोई हिजड़ा गद्दी का गुरु उनको जबरदस्ती उठा के ले जा सकता है? ये सोचने वाली बात थी कि जब हम बोलते नहीं वो जबरदस्ती आते हैं और उठा के ले जाते हैं, पर ऐसी बात नहीं है। माँ बाप खुद अपने बच्चों को, ऐसे बच्चों को रखना नहीं चाहते हैं जो हिजड़े होके पैदा हुए हैं, जो बच्चे पैदा नहीं कर सकते हैं, जो उनकी प्रॉपर्टी को खराब कर सकते हैं, जो उनके डिसीजन मेकिंग पावर को इफेक्ट कर सकते हैं, जिनकी वजह से उनकी नाक कट सकती है, चार लोग कुछ कह सकते हैं या वो कहीं खड़े होने लायक नहीं रह सकते हैं। ये सारी बातें जब वो सोचते हुए सोचते हैं तो उनको लगता है कि इसका चले जाना बेहतर है, और कहीं ना कहीं ऐसा ही कुछ होता है। एक और उपन्यास में पढ़ रही थी, तीसरी ताली का ही है, एक कैरेक्टर है विनीता, उसके माँ बाप उसको छोड़ते तो नहीं है, लेकिन उसकी वजह से उन्हें अपना घर जरूर छोड़ना पड़ता है। ठीक वैसे ही जैसे पोस्ट बॉक्स नंबर 203 में, या जिस नॉवेल पे मैंने काम किया, जिस उपन्यास पे मैंने काम किया यमदीप, उसमें भी एक अच्छे परिवार से आने वाली नंदरानी को मजबूरन अपना घर छोड़ना पड़ता है, क्योंकि उसके घर वाले उसके जो फिजिकल आइडेंटिटी है, उसका जो फिजिकल ओरिएंटेशन अजीब तरीके का डेवलप हो रहा है, उसकी वजह से कहीं वो खड़े नहीं हो पा रहे हैं, कहीं उनकी बात करने की या खड़े होने की कोई प्रोग्राम अटेंड करने की हिम्मत नहीं हो पाती, क्योंकि उनको हिजड़े का बाप या हिजड़े का भाई समझा जाता है। स्कूल में उसे पढ़ने नहीं दिया जाता है, प्राइवेट पढ़ाई करके भी वो नहीं पढ़ पाती है क्योंकि पॉसिबल नहीं हो पाता हायर एजुकेशन में। मजबूरन बार बार चीज़ों के एक ही साथ आते आते जाने से आते जाने से उसकी मजबूरी हो जाती है कि वो घर छोड़ दें और वो चली जाती है।
ये एक पलायन नहीं है, एक विस्थापन नहीं है, ये इस तरह का है कि कट जाना है और हाशिए से भी ज़्यादा हाशिए पर डाल दिया जाना है, जहां उनके पास ना रहने की छत की व्यवस्था है, ना रोटी की व्यवस्था है, ना बेसिक नीड्स जो है उसकी व्यवस्था है, ना उनके पास हॉस्पिटल है, ना उनके पास एजुकेशन है, ना उनके पास जॉब है, ना उनके पास डिग्न डिग, एक डिग्निफाइड लाइफ है, जहां उनको जाने के साथ हर चीज़ के लिए स्ट्रगल करना है। कुछ कुछ कॉन्फ्रेंसेस जो होती रहती हैं, कुछ कुछ उनके अपने जो रिचुअल्स होते हैं, कुछ सम्मेलन होते रहते हैं, कुछ कम्युनिटी की जो सम्मेलन, उनकी जो कम्युनिटी जो उनके सामुदायिक सम्मेलन होते रहते हैं, मैंने उसमें भी देखा है कि बहुत छोटे छोटे बच्चे हैं वहाँ पे, एजुकेशन के नाम पे अभी भी कुछ खास नहीं है, या अभी भी जो गवर्नमेंट प्लान कर रही है, जो पॉलिसीज ला रही है, वो बार बार यही कहते हैं कि किन्नरों के लिए अलग सा बनाया जाए। और दूसरी बात के उनके लिए वॉशरूम्स अलग बनाए जाएं, पब्लिक प्लेस के जो वॉशरूम्स हैं अलग बनाए जाएं, उनके लिए स्कूल अलग बनाया जाए, उनके लिए बाकी चीज़ें। लेकिन जिस सहजता की आप बात करते हैं और विमर्श का जो उद्देश्य है कि मुख्य धारा में इक्वल जगह मिलना, समान अधिकार मिलना, समान स्थान मिलना और समानता की जब हम बात करते हैं, तब ये जब आप चीज़ों को बांट के रखते हैं कि इनका अलग वॉशरूम बना दिया जाए, इनको अलग से स्कूल दे दिया जाए, तो वो समानता की बात फुलफिल हो ही नहीं पाती है। उनको आप मुख्य धारा में शामिल कर ही नहीं सकते। और जो एक खाई है दोनों तरफ की, ना वो खुलना चाहते हैं ना आप जुड़ना चाहते हैं, वो पूरी नहीं हो पाती है, कहीं ना कहीं वो कटती जाती है। अभी कुछ दिन पहले यूपी में एक जगह पे बनने, कुशीनगर में शायद बनने के लिए आया है कि एक अलग यूनिवर्सिटी बनाई जाएगी, या कुछ कुछ स्कूल्स भी खोले जाने का धीरे धीरे समझ में आ रहा है कि कुछ कुछ स्कूल्स खोले जाएंगे और अलग सा स्कूल खोले जाएंगे जहाँ पे उनको पढ़ाया जाए। ये एक अजीब तरीके का विवाद है जिसको जबरदस्ती हवा दी जा रही है, जबकि बांट कर स्कूल खोलने, पढ़ाने लिखाने या कुछ करने से बेहतर है कि उनको एक साथ एक जगह बैठा के पढ़ाया जाए, एक ही टीचर पढ़ाए और उस तरह की, की ट्रेनिंग दी जाए उन टीचर्स को कि वहाँ पे बच्चा उनके लिए ना लड़की लड़का या हिजड़ा या कुछ समलैंगिक या कुछ ऐसा नहीं होना चाहिए कि उनके दिमाग में चीज़ें सेक्सुअलिटी के बेस पे या सोशोलॉजिकल जो एक प्रोसीजर है उसके बेस पे चीज़ें इंसल्टिंग लगने लगे बच्चों को या टीचर को या एजुकेशन सिस्टम को। चीज़ों का बदलना ज़रूरी है, मेंटलिटी का बदलना ज़रूरी है, माँ बाप का बदलना ज़रूरी है। और माँ बाप को जो बच्चों को निकाल के फेंक देना, इस फेंक देने के संदर्भ में एक एग्जाम्पल मुझे याद आ रहा है, भगवंत अनमोल सर का जिंदगी फिफ्टी फिफ्टी, जहाँ पे वो अपने भाई के साथ तो नहीं खड़ा हो पाता नायक, लेकिन अपने बेटे के साथ खड़ा होके वो एक सामाजिक परिवर्तन की आवाज़ बुलंद करता है कि नहीं, आने वाले आने वाला समय, आने वाली पीढ़ी जो है ऐसे लोगों को सपोर्ट करने का, ऐसे लोगों को शेल्टर करने का, ऐसे लोगों के साथ खड़े होने का है कि जो फिजिकली डिसेबल्ड हैं या जो लैंगिक रूप से विकलांग हैं।
ना कि उनको निकाल के अपनी लाइफ से बाहर फेंक देने की बात है, या कहीं जगह पे पब्लिक प्लेस में हर जगह पे उनको इंसल्ट करने की बात है। तो ये करने से बेहतर है कि हम आज इक्कीसवीं सदी जो ज्ञान और विज्ञान की सदी है, या <clears throat> हर तरीके से हम डेवलप कर चुके हैं, हर तरीके की टेक्नोलॉजी हमारे पास है, हालांकि कोरोना की वैक्सीन नहीं बना पाए हैं, तो <clears throat> मुझे लगता है ऐसे लोगों के साथ भेदभाव करने से अच्छा है उनको सिस्टम में शामिल किया जाए। थोड़े दिन पहले भी एक मैं कुछ एक डॉक्यूमेंट्रीज में देख रही थी जहाँ पे जो समूह है वो ट्यूशन पढ़ाने के लिए या छोटे मोटे काम करने के लिए, दुकानों में काम करने के लिए, जब भी वो काम मांगने जाते हैं, जो हमारी मेंटेलिटी में है कि उनके मुंह पे दस पाँच रुपए मार के उनको भगाओ यहाँ से, या <clears throat> इसमें ही बोलती हैं, यमदीप में ही वो बताती है कि जब भी वो घरों में काम मांगने जाती थी तो बोलते थे कि क्या हम हिजड़े से बर्तन मंजवाएंगे, हम हिजड़े से झाड़ू पोछा कराएंगे, या उसकी कटी हुई सब्जी खाएंगे, या या उसका गुदा हुआ आटे की रोटी खाएंगे। तो उसका हिजड़ापन आपकी चीजों में नहीं उतरेगा, डोंट वरी। अगर आप उसको काम देते हैं तो शायद सम्मान से वो दो रोटी खा के रह सकेगा डिग्निफाइड तरीके से, या अपनी लाइफ को दूसरे तरीकों से देखने के लिए उसके पास स्पेस होगा। या जब एक महेंद्र भीष्म सर का दूसरा जो आत्मकथात्मक उपन्यास है मैं पायल, जो किन्नर गुरु मैं पा, पायल सिंह पर है, उसमें भी उनका दिखाते हैं कि उन्होंने ताली बजाना नहीं चूज किया। जब वो घर, पायल जी जब घर से निकलती हैं तो उन्होंने ताली बजाना नहीं चुना। उनके पास टैलेंट था कि वो थिएटर में काम, सिनेमा में, हॉल में काम करती हैं, वो दुकान पे काम करती हैं, या वो और भी काम करने का ऑप्शन ढूंढती रहती हैं जिससे कि वो अर्न कर सकें, पैसे कमा सकें और एक अच्छी ज़िंदगी जी सकें, या अपनी माँ को भी फीड करा सकें, एक अच्छी लाइफ दे सकें। लेकिन कहीं ना कहीं हमारी सोसाइटी, हमारा जो मेंटल लेवल है उनको हरास करता है, बार बार वो चीज़ें उन, उनके साथ गलत होती हैं। या फिर इस उपन्यास की बात करूँ मैं, यमदीप की ही, तो <clears throat> नाज बीबी जो अपने बहुत अच्छे बैकग्राउंड से आती है, बहुत अच्छे घर से आती है, जो दूसरा एक कैरेक्टर है छैल बिहारी या छैलू, वो एक डॉक्टर का कंपाउंडर है, उसके पास अच्छी खासी डिग्री है कि वो एक किसी अच्छे हॉस्पिटल में काम करके वार्ड बॉय बन के या कुछ भी करके वो बहुत अच्छे से अपनी लाइफ काट सकता है और वो कर भी रहा है। लेकिन इस तरीके के हालात हो जाते हैं कि उसको छोड़ना पड़ता है और ताली बजाने के लिए मजबूर होता है। कई सारे एग्जाम्पल्स ऐसे भी आए हैं जहाँ पे वो नहीं टॉलरेट कर पाते तो वो सुसाइड कर लेते हैं, अपने आप ही वो मर जाना पसंद करते हैं। तो कहीं ना कहीं चीजें लगातार बिगड़ी हैं और बिगड़ने का जो ये क्रम रहा है ये दो दिन, तीन दिन, चार दिन, दस साल, पांच साल का नहीं है। मुझे लगता है ये सैकड़ों सदियों, सैकड़ों सालों का है, ये कई सदियों का है, जहाँ से वो धीरे धीरे बनना शुरू होता है। जब हम बहुत पीछे जाते हैं, जो हमारे पास बहुत सारे एग्जाम्पल्स आते हैं कि एक एग्जाम्पल जो आता है अर्जुन का बृहन्नला बनने का, एक एग्जाम्पल आता है शिखंडी का। मेरे पास गिनती के ही उदाहरण है, बाकी जिनको आप लगातार दबाते आए हैं उनके उदाहरण हम अपने इतिहास भूगोल में रखना उचित नहीं समझते। तो एक बृहन्नला की भी जब बात आती है, वो एडॉप्टेड आइडेंटिटी थी, कहीं ना कहीं वो किन्नरों का इस्तेमाल ही किया गया, किन्नर समुदाय के नाम पे उन्होंने अपने आप को हाइड किया कि उनको कोई छेड़ेगा नहीं, उनको कोई नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा और बहुत ईजिली वो अपना टाइम काट लेंगे। या शिखंडी की भी जब बात आती है तो कहीं ना कहीं यही दिखाया जाता है कि शिखंडी बदला लेने के लिए पैदा हुआ था। तो जो एक ऐसे कैरेक्टर्स जो आइडियोलॉजी बदल दें, जो हमारा सोचने का एंगल बदल दें, आप उनको एज अ यूज करने की थ्योरी में देखते हैं तो वो उनकी आइडेंटिटी नहीं, उनकी कम्युनिटी के लिए वो खतरा है। या मैं कुछ दिन पहले मैंने गुजरात की पड़ताल की, जहाँ पे बोलते हैं कि वो मुर्गों की देवी की पूजा करते हैं और उन कौओं की पूजा करते हैं और ऐसे रहते हैं ऐसे रहते हैं। जब मैं वहाँ के मंदिर में मैंने विजिट किया और जब मैं गई, मैंने जाके देखा, वहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं था। मंदिर के अंदर कोई पुजारी किन्नर नहीं था। मंदिर के परिसर में बाहर साइड में चार पांच किन्नर बैठे हुए थे। उनसे बात की मैंने, मेन पुजारी से बात की या उनसे कुछ और लोगों से जब मैंने बात की, उन्होंने बोला ऐसा कुछ भी नहीं है यहाँ पे। और वही मंदिर था जिसके एग्जाम्पल बार बार देते हैं कि बुचरा माता का जो मंदिर है वहाँ पे पुराने बहुत सदियों से है और बहुत वहाँ पे किन्नर ही सब कुछ करते हैं। मुझे ऐसा कुछ भी नहीं मिला। तो मैं रिसर्च स्कॉलर्स को कहना चाहूंगी कि आप लोग जब आप रिसर्च करते हो अपनी, तो प्लीज सिर्फ किताबों तक लिमिटेड मत रहो, आप निकलो बाहर, अपना कंफर्ट जोन छोड़ो और जाके देखो वाकई में जो चीजें हम सुनते हैं, जो चीजें हमारे आसपास टहल रही हैं, जो चीजें हम जिन चीजों के साथ हम जीते आए हैं, क्या वो चीजें सही हैं। वहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं था, बस वो चार पांच थे। जैसे मुझे त्र्यंबकेश्वर मंदिर जो नासिक का है, वहाँ पे भी मुझे यही स्थिति मिली थी। वहाँ पे भी बस वो तीन चार किन्नर थे जिनसे मेरी बात हुई और मैंने काफी देर तक उनसे कुछ कुछ पूछा। हालांकि उनको मराठी आती थी, वो Hindi बहुत नहीं जानते थे, पर ठीक ठीक ठाक जो उन्होंने टूटी फूटी में बताया वो मराठी मुझे समझ में आ गया। उसके अलावा मुझे जो मिले थे, हाँ, एक महाकालेश्वर मंदिर का जो भैरव मंदिर है, वहां पे भी एक दो ऐसे लोग हैं जो किन्नर है। जब मैंने उनसे बात करने की कोशिश की कि मैं उनको कन्विंस कर सकूं कि आप बात करें, बताएं मुझे कि क्या एक्चुअल क्या स्थिति है, उन्होंने बात करने से इनकार कर दिया क्योंकि उन्होंने कहा ये मेरे धंधे का टाइम है। तो इस बिहेवियर को आपको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार रहना पड़ेगा, क्योंकि हमारे हमारे मुख्य धारा ने बहुत सालों से, बहुत टाइम से उनको कॉर्नर करके रखा है और आपने उनको टाइम दिया है कि वो आपके बारे में एक आइडियोलॉजी डेवलप कर सकें। और वो आइडियोलॉजी ये है कि वो अपने बारे में आपको अपने अपने बनाए घेरे में आपको घुसने नहीं देंगे। अगर जब आप कोशिश करोगे तो या तो आपका विल पावर इतना स्ट्रांग होगा कि आप उनको कन्विंस कर पाओगे। अगर आपका विल पावर इतना स्ट्रांग नहीं है, आपकी नीयत अच्छी नहीं है, आपके आपके साथ जो कुछ भी है मुझे पता नहीं है, तो आप नहीं समझ पाओगे उस कम्युनिटी को, उसकी भाषा को, उसकी संवेदनशीलता को, उसकी नीड्स को, उसकी प्रॉब्लम्स को आप तब तक नहीं समझ पाओगे जब तक आप खुद सेंसिटिव नहीं बनोगे। मैं बहुत डिसअपॉइंटेड हूँ स्कॉलर्स के साथ। मैं बात कर रही थी अभी एक दो दिन पहले ही किसी से, और उससे पहले मेरा एक Live था जून जुलाई अगस्त या सितंबर में एक Live था, जहां पे मेरी एक एक्टिविस्ट जो transgender एक्टिविस्ट है उनसे मेरी थोड़ी सी बहस हुई, ऑनलाइन भी ऑफलाइन भी। तो <clears throat> उन्होंने बोला कि आप लोगों की रिसर्च, आप लोग जो रिसर्च करते हो वो रद्दी का पिटारा है, उसमें कुछ नहीं होता है, आप लोग फालतू फालतू चीजें भरते हो। और मैं बहुत डिसअपॉइंट हुई कि हम लोग, मैं अपने क्षेत्र में जितना मैक्सिमम कर सकती थी मैंने कोशिश की, मैंने किया, मैंने सर्च किया, मैंने विजिट किया अलग अलग लाइब्रेरीज, मुझे जो मटेरियल मिल सकता था दिल्ली से लेके कोलकाता तक लिया, राजस्थान और या उत्तर प्रदेश की कई अच्छी लाइब्रेरीज में विजिट किया। अगर मुझे मटेरियल नहीं मिल रहा है तो वो मेरी गलती नहीं है, वो गलती है टाइम की, वो गलती है उनकी स्वीकार्यता की कि उन्होंने नहीं किया स्वीकार। साहित्य में, भाषा में, संस्कृति में, कला में, कहीं पर भी जब वो स्वीकार नहीं किया गया तो उनके बारे में कुछ भी लिखा नहीं गया, कुछ भी उपलब्ध नहीं है। तो जो चीजें बिगड़ी हैं वो लगातार बिगड़ती गई हैं। या जब भी हम मुगल काल की बात करते हैं, रोमन काल की बात करते हैं, या क्लियोपेट्रा की बात करते हैं, या हम बात करते हैं यहाँ दिल्ली सल्तनत से लेके अलाउद्दीन खिलजी से लेके सारे कुछ, तो एग्जाम्पल देते हैं कि उनका एक अलाउद्दीन खिलजी का एक सेनापति मलिक काफूर, वो भी एक एक किन्नर था और उसने बहुत स्ट्रांगनेस के साथ में उसने बहुत सारी लड़ाइयाँ जीती, बहुत सारा डिसीजन लिया अच्छे अच्छे जो उसके स्टेट के लिए हो सकते थे। और उनका जो कोषाध्यक्ष था वो भी एक किन्नर था। मुझे पता नहीं वो कितना सही है कितना गलत है, इतिहास को किस तरीके से तोड़ मरोड़ के पेश किया जाता रहा है। कुछ ये भी बोलते हैं कि रोमन काल में या चाइना के कुछ राज्यों में जो सैनिकों की एक टुकड़ी किन्नरों की हुआ करती थी और उनका यूज जो है, यूज ही कहूंगी मैं, उपयोग सदुपयोग तो मैं नहीं कहूंगी, उनका यूज ही कहूंगी, क्योंकि उनके आगे पीछे कोई होता नहीं था, तो आप आराम से उनको जासूस भी बना सकते थे, अय्यार भी बना सकते थे, या उनको रानियों के महलों की रखवाली के लिए लगा सकते थे, या उनके उनके साथ रहने के लिए उनको रखा जाता था। अभी भी हम लोग जब कुछ भी ऐतिहासिक या मुगलकालीन कोई टीवी सीरियल देखते हैं तो आराम से देखते हैं कि उसका जो साथी है, जो भी रानी है, महारानी है, पटरानी है, उसका कोई साथी है, वो इन जनरल उसका देखभाल करने साथी भी नहीं, उसका जो उसकी जो दासी है वो नॉर्मल कोई महिला नहीं है, इन जनरल एक दो तो किन्नर होते ही होते हैं।
जिनका कुछ अजीब सा नाम होगा, अजीब सी भाव भंगिमा होगी, अजीब सा कपड़ा पहना दिया जाएगा, उनकी बोलचाल अलग होगी, उनका बॉडी लैंग्वेज बहुत अलग होगा। मैंने ऐसा अभी फिलहाल इस टाइम पे अगर मैं देखूं, जब वो पब्लिक प्लेस में काम करते हैं तो उनकी चाहे जो स्थिति हो, जब भी आप उनके घर पे जाते हो, एज अ नॉर्मल इंसान जैसे हम ठीक वैसे ही वो हमारे साथ मिलते हैं, कुछ भी अलग नहीं है। जो भी उनका फिजिकल ओरिएंटेशन है, अगर मैं उसकी बात करूं तो वो बहुत नेचुरल है। अगर उनके उनके शरीर में कुछ गड़बड़ी है, कुछ दिक्कत है, लैंगिक विकलांगता है, वो कैपेबल नहीं है बच्चा पैदा करने के लिए या नॉर्मल फिजिकल रिलेशन के लिए वो नहीं कैपेबल है, या उनकी बॉडी अलाउड नहीं करती या उनका बॉडी स्ट्रक्चर अलाउड नहीं करता, तो इसमें उनकी कोई गलती नहीं है। उनको लैंगिक विकलांग के रूप में स्वीकार किया जाना चाहिए। और जो कुछ भी, जब भी हम साहित्य की जब भी बात करते हैं, शुद्ध साहित्य की बात करते हैं, तो Hindi साहित्य में बहुत कम रचनाएं अभी तक उपलब्ध है। विमर्श के रूप में अगर एक जो मूवमेंट आना चाहिए, एक जो आंदोलन आना चाहिए, एक जो बूम आना चाहिए, वो अभी तक नहीं आया है। अभी भी जो लोग लिख रहे हैं, सबसे पहले तो जो मैं डिसअपॉइंट हूँ वो लेखकों से हूँ। मैं हाल फिलहाल में 2015 के बाद बहुत सारे जो उपन्यास आए हैं, बहुत सारी जो कहानियां आई हैं, उसमें उन्होंने क्या किया है कि उसका शुद्ध रूप से प्रूफ रीड ही नहीं कराते हैं। उनकी भाषिक गलतियां इतनी ज्यादा हैं, उनकी संवेदनशीलता इतनी खराब है, उनकी बात करने का तरीका इतना गड़बड़ रहता है ना कि कहीं ना कहीं इंसान एक इमेज बनाने के लिए मजबूर हो जाता है कि ये होना, ये ऐसे ही होगा। या जिस कम्युनिटी के लिए हम लोग बात कर रहे हैं, जिस कम्युनिटी की, की यहाँ पे इस उपन्यास में फलक कहानी में चर्चा की जा रही है, वो हो सकता है वैसे ही हो, या उनके बारे में हम अलग सा कुछ सोचने के लिए नहीं प्रिपेयर हो पाते हैं। एक या कहानियों पे या उपन्यासों पे या इन पे काम करने से पहले जब हम एक कैरेक्टराइजेशन करते हैं तो हम पाते हैं कि एक अजीब तरीके की भावभंगिमा तैयार की जा रही है, एक अजीब तरीके का, मतलब फैक्चुअल कुछ भी नहीं। या जो पहले उपन्यास लिखे गए थे उसमें भी मैंने देखा कि भ्रमपूर्ण स्थिति है, उनके बारे में जो चीज़ें आप नहीं जानते हैं, जब गुलाम मंडी में या आगे के कुछ और उपन्यासों और कहानियों में कि कैसे उनका दाह संस्कार किया जाता है। और अभी एक किसी विद्वान से मेरी बात हुई कुछ दिन पहले ही, तो उन्होंने बोला कि आ, उनको जलाने से पहले जूते से जलाते नहीं हैं, उनको जूते से मारा जाता है, या क्योंकि वो चीज़ें हम देखे नहीं हैं। और उनके जो कब्रिस्तान होते हैं या उनकी जो नॉर्मल लाइफ के लिए जो ज़रूरी चीज़ें होती हैं, कोई अलग सा नहीं दिया गया है। या अभी हाल फिलहाल 94-95 के बाद तक उनको राशन लेने के लिए नहीं कुछ उपलब्ध था, या उनको नॉर्मल हॉस्पिटल में दिखाने के लिए वोट देने का भी अधिकार सेपरेट आइडेंटिटी के रूप में नहीं था। और ना ही वो पब्लिक प्लेस में बहुत ज़्यादा खुलकर अपनी बात कह सकते थे या उनको उस तरह का अधिकार दिया गया था। 2009 के बाद 2009 में जब उनको वोटिंग का राइट दिया गया, उसके बाद जो चीज़ें खुलनी शुरू हुई है, लक्ष्मी नारायण त्रिपाठी जैसे लोग या और भी एक्टिविस्ट जो हैं वो धीरे धीरे जब आने लगते हैं। लेकिन मान के चलना चाहिए कि जब 10-12 लाख की आबादी की हम बात करते हैं, 20 लाख की आबादी की हम बात करते हैं, तो हमें भी ध्यान रखना पड़ेगा कि उसमें से मुट्ठी भर लोग 2, 4, 6, 8, 10, 12 की संख्या में जो लोग हैं, सिर्फ उनके होने भर से चीज़ें नहीं बदलने वाली हैं। और अंदर की बात यह है कि वहाँ पे भी एक डोमिनेटिंग सिस्टम काम कर रहा है। जो गद्दियों की कमाई है, जो गद्दियों के लिए जो उनकी लड़ाई है और जो इलाकों का बंटवारा है, उसकी आड़ में जो देह व्यापार भी चला जा रहा है कहीं ना कहीं। अभी मैं कुछ दिन पहले ही वो शबनम मौसी देखी हूँ और मैंने वापस से पाया, जब मैंने बहुत पहले देखी थी तब मुझे वो चीज़ें नहीं मिली थी कि किस तरीके से ज़्यादा कमाई के लिए वो देह व्यापार का काम भी करवाते हैं गद्दी के गुरु या ऐशो आराम की चीज़ें जुटाने के लिए। तो कहीं ना कहीं उस सच्चाई से बहुत सिंपैथिक होकर भी जब हम बात करेंगे तो चीज़ें बिगड़ जाएंगी। उस यथार्थ का, उस सच का आना ज़रूरी है और अगर वो यथार्थ, वो सच सामने ही नहीं आएगा तो हम उसी भ्रम में जीते रहेंगे जिस भ्रम में हम जीते रहे अभी तक, कि हम मान के चलते हैं कि वो लोग बधियाकरण करते हैं, हम मान के चलते हैं कि वो देह व्यापार में लिप्त हैं, लेकिन क्यों लिप्त हैं हम इस पर बात नहीं करते हैं। उनको सेक्सुअलिटी तक आप लिमिटेड कर देते हो या भीख मांगने तक या नाच गाने तक या पब्लिक प्लेस में अजीब अजीब सी हरकतें करने के लिए हम उनको जानते हैं। मेरे मेरे facebook मैसेंजर में ये ऐसे ऐसे लोगों के मैसेज आते हैं ना, ऐसे ऐसे मैसेज भरे रहते हैं ना कि देख के यक हो जाए, घिन आने लग जाए कि यार क्या सोचते हैं लोगों के दिमाग में है क्या चीज़ें। अभी हाल में किसी ने मुझे बोला कि मैं भी हिजड़ों पर किताब लिखना चाहता हूँ। हिजड़ों पर किताब लिखना कोई जलेबी बनाना नहीं है कि आपने बस शुरू कर दिया और जलेबी बना डाली। उसके लिए आपको सेंसिटिव होना पड़ेगा, आपकी भाषा सुधारनी पड़ेगी, आपको बात करने का लहजा दुरुस्त करना पड़ेगा, जो अगर आप में नहीं है तो आप नहीं कर पाएंगे। हाँ, हो सकता है आप किताब लिख दें लेकिन वो किताब किसी काम की नहीं होगी। मैं ऐसे किसी इंसान को सपोर्ट नहीं कर सकती हूँ जिनकी भाषा बहुत गंदी हो या किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी को, कोई भी कम्युनिटी हो, कोई भी जाति हो, कोई भी समाज हो, जिनको लेकर आपके अंदर संवेदनशीलता नहीं है या आपकी भाषा में ही कोई कमी है। तो मैसेंजर पे भी ऐसे ऐसे लोगों के मैसेजेस आते हैं ना कि <clears throat> इनके इनके पार्ट्स आपने देखे हैं, इनके इनका फिजिक आपने चेक किया है, क्या आपने देखा कैसे होता है। तो एक जो मजा लेने वाली हम लोग की आदत होती है ना, वो बहुत ही घटिया आदत है कि आप किसी को देखते हो, किसी के बारे में आप जानते नहीं हो या जानना चाहते हो, तो आपका आपकी जो आदत है वो सेंसिटिव नहीं है, वो मजे लेने की है। यमदीप में भी इसी तरह का कुछ है या गुलाम मंडी में भी इसी तरह का कुछ है, तीसरी ताली में भी इस तरह का एग्जाम्पल्स मिलते हैं और कुछ इसी तरह का एग्जाम्पल मिलता है किन्नर कथा में भी। वो जो वो लिखते हैं, जो वो कहते हैं, वो हम लोग देख रहे हैं, हमारी लाइफ में वो चीज़ें चल रही हैं। या जब मैंने चूज किया कि मैं एक ऐसे टॉपिक पे काम करना चाहती हूँ जो बहुत अलग है, जिस पे कोई साहित्य नहीं, हो सकता है मुझे उनसे मिलना पड़े, हो सकता है मुझे उनको टाइम देना पड़े, उनसे बात करना पड़े, कन्विंस करने के लिए मुझे बार बार विजिट करना पड़े या मुझे ट्रैवल करना पड़े। तो मेरे कुछ एक रिलेटिव्स जिनका था कि अगर तुम काम ही कर रही थी, तुम्हें हिजड़े ही मिले थे काम करने के लिए, तो बहुत सारे टॉपिक हैं, क्या यही एक टॉपिक मिला था तुमको बात करने के लिए, तुमको काम करने के लिए? तो मुझे लगा कि मैं सही रास्ते पर हूँ। जब आपको दस लोग गरियाने लगे, दस लोग क्रिटिसाइज करने लगे, तब आपको समझ में आ जाना चाहिए कि आप सही रास्ते पे हैं। हालांकि उस टाइम मुझे दिक्कतें हुई, मुझे पहले टॉपिक पे काम, पहले अपने चैप्टर पे काम करने में दिक्कत नहीं हुई, क्योंकि हमारा चैप मेरा जो पहला चैप्टर था वो सोशोलॉजिकल स्टडी था और उनकी ऐतिहासिक, सामाजिक और उनकी ऐतिहासिक, धार्मिक और आर्थिक पृष्ठभूमि की पड़ताल करता है और उनकी मिथकीय व्याख्याओं की बात करता है। और सोशियोलॉजिकल स्टडी में कई बार कुछ इस तरीके के मेथड्स भी होते हैं जो इन पे एप्लीकेबल नहीं हो पाते, क्योंकि वो साहित्य में कहीं उपलब्ध नहीं है या जो टूल्स बनते हैं वो उन पे फिट नहीं हो पा रहे हैं। तो नई सारी नई ये जो कुछ समस्याएं हैं जो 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 समाजशास्त्रीय मनोविश्लेषणात्मक अध्ययन जब हम करना चाहते हैं तो उसमें बहुत सारी दिक्कतें हैं, टूल्स उपलब्ध नहीं होते हैं। समाजशास्त्र पे भी मैं बहुत कहूँ तो अपने हिंदुस्तान में, अपने भारत में हिंदी साहित्य में, हिंदी के अंदर कुछ खास किताबें उपलब्ध नहीं हैं या कुछ खास बहुत स्ट्रांग थ्योरीज उपलब्ध नहीं है कि उनका यूज करते हुए जो जो साहित्य का, का जो समाजशास्त्र है, कुछ एक अच्छे जो क्रिटिक्स हैं उन्होंने लिखी है, मैनेजर पांडे या निर्मला जैन जैसे लोग जो कुछ अच्छा लिखते हैं, दो चार किताबें और होंगे, लेकिन कुछ और अलग सा नहीं मिल पाता है कि मैं उन पे बात करूं, उनको पढ़ूं या उनके कुछ टूल्स निकालूं। कुछ चीज़ें ट्रांसलेटेड हैं, लेकिन ट्रांसलेटेड मटेरियल जिस तरीके से मार्क्सवाद भारत में लागू नहीं होता एज it is, वैसे ही जो ट्रांसलेटेड मटेरियल है सोशियोलॉजी का वो भी नहीं लागू होता है। उसको अपने यहाँ पर डेवलप करने के लिए उसके टूल्स को, क्योंकि समाजशास्त्र विषय जो उन्नीस सौ इक्कीस के बाद भारत में आया और बहुत डेवलपमेंट हालत डेवलप्ड हालत में नहीं है अभी भी। जब नॉर्मल कॉलेजेस में या कहीं कहीं पे बहुत अच्छी पढ़ाई नहीं होती है उसकी, या बहुत अच्छी किताबें एज ए गाइड के रूप में उपलब्ध है। तो मुझे सबसे पहली जो समस्या हुई वो समाजशास्त्र को लेकर हुई, समाजशास्त्रीय अध्ययन पद्धति को लेकर हुई और समाजशास्त्र और साहित्य के संबंधों से संबंधित जो सिद्धांत हैं उसको ढूंढने, समझने और पढ़ने में हुई। और मेरा पीएचडी का टॉपिक भी समाजशास्त्रीय अध्ययन ही है। हालांकि नेशनल लाइब्रेरी कोलकाता से मुझे काफ़ी हेल्प मिली और मुझे वहाँ से बहुत सारी किताबें उठाने का टाइम मिला, वहाँ जाके पढ़ना ज़्यादा अच्छा होता, मैं अनफॉर्चुनेटली वो नहीं कर पाई।
बिकॉज ऑफ कोरोना. लेकिन मटेरियल के रूप में मुझे बहुत सारी चीज़ें मिली। और आगे जब मैं जेंडर डिस्कोर्स की या जेंडर की या सोशलाइजेशन की बात करते हैं या सामाजिकरण की प्रक्रिया की बात करते हैं, मेरे मेरे रिसर्च का जो सेकंड टॉपिक था वो था लैंगिक विभाजन, सामाजिकरण की प्रक्रिया, स्त्री पुरुष या हिजड़ापन। और सेक्स और जेंडर की जब हम बात करते हैं कि किस तरीके से, या सिमोन द ब्यूवार या वर्जीनिया वुल्फ जैसे लोग जो कहते हैं कि औरत पैदा नहीं हुई बनाई जाती है, तो सोशलाइजेशन की प्रक्रिया में जो काम होता है वो यही होता है कि स्त्री को स्त्री होना या पुरुष को पुरुष होना सिखाया जाता है। और जो लिंग पूजा के या लैंगिकता के या उसके वर्चस्व की जब हम बात करते हैं तो हम पाते हैं कि किस तरीके से उनके अधिकारों का बंटवारा करके, उनके कामों का बंटवारा करके उनको स्थापित कर दिया गया और स्थापन के बीच में जो जो समुदाय विस्थापित हो गया वो किन्नर समुदाय था। या हम आदी हैं सेक्सुअलिटी की नज़र से हर चीज़ को देखने के और उसी के आधार पर उनको जज करने के, और यही रीज़न रहा कि किन्नरों को हमने बहुत आसानी से, हिजड़ों को, मंगलमुखियों को, या उनको आप जो भी नाम देना चाहें, छक्कों को, मौसियों को, ख्वाजा सरों को, हमने बहुत आसानी से <clears throat> एंटरटेन करने के या नाचने गाने मनोरंजन तक हमने उनको लिमिटेड कर दिया, उनको उससे उठने ही नहीं दिया। या बहुत सारे छोटी छोटी कहानियों में जैसे पाते हैं कि एक कहानी है संझा किरण सिंह के, उसमें देखते हैं कि वो लड़की जो जो कि वाकई में फिजिकली वो किन्नर है, लेकिन उसको उसमें कैपेबिलिटी है वो मेडिसिन्स की, और अपने पिता के साथ वो बहुत सारी जड़ी बूटियों के बारे में जानकारी और वो काम कर सकती है, वो जानती है किस तरीके की किस बीमारी में किसको क्या दवा देना है, लेकिन <clears throat> उसका हिजड़ापन ही उसके लिए अभिशाप है। तो अगर हम जब हम टैलेंट की बात करते हैं और जब हम सोशलाइजेशन की बात करते हैं और उनके कामों का विभाजन करते हैं तो हम देखते हैं कि औरतों को उठने में इतना साल लग गए, कई दशक लग गए, अपने आप को ये बता, लोगों को ये साबित करने में कि वो हवाई जहाज भी उड़ा सकती हैं, वो बेलन भी चला सकती हैं, वो झाड़ू भी चला सकती हैं और वो कपड़े भी सिल सकती हैं, बच्चे भी पाल सकती हैं। ऐसा कोई काम नहीं है जो वो नहीं कर सकती हैं। तो ये जो साबित करने की जो लड़ाई थी वो कई सालों तक, वो अभी भी वो साबित करने की लड़ाई औरतें लड़ रही हैं अपने घरों में। अभी भी बहुत सारी लड़कियां हैं जो हायर एजुकेशन के लिए उनके घरों से उनको बाहर निकलना अलाउड नहीं किया जाता। हेलो, अभी भी बाहर निकलना उनका एजुकेशन के लिए उनको अलाउड नहीं किया जाता, उनके घरों में सपोर्ट नहीं किया जाता। कई बार उनको मन महसूस के पढ़ाई छोड़नी पड़ती है। या <clears throat> दलित समाज के भी हम बात करते हैं तो अभी बड़े लेवल पे जब हम बात करते हैं तो चलो चीज़ें नॉर्मल हैं कि हाँ एक्सेप्ट करते हैं हम। जब मेरी यूनिवर्सिटी की बात करूँ तो यहाँ मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कौन किस कास्ट है, कास्ट का है, कि कौन किस धर्म का है, कौन किस जाति का है, कौन किस समाज से आता है। लेकिन जब मैं अपनी बहुत छोटी सी जगह में अपने होम टाउन या अपने रिलेटिव से इधर उधर जाती हूँ तो लोग मुझे बहुत ईजिली बोल देते हैं कि ये फला कास्ट का है, इसके साथ तुम क्या बात कर रही थी, ये इस जाति की, अरे उससे बात कर रही थी, वो फला नहीं, ये फलाना। तो जो जाति को लेके, जो धर्म को लेके, कम्युनिटी को लेके, जो क्लास को लेके, जो लोगों के दिमाग में अभी भी चीजें बनी हुई है ना, कहीं ना कहीं किन्नरों को लेके वो बहुत डीप हैं। अभी भी जब आते हैं वो तो बहुत आराम से हम उनको कुछ पैसे देके भगाते हैं, या कुछ पब्लिक प्लेस में भी देख लिया तो उनके साथ हंसी मजाक, छिछोड़, वही छिछोरापन, वही छेड़ना, वही बोलना, या ट्रैफिक पे भी जब हम जब मिलते हैं तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि उनकी अपनी भी कमियां हैं, कुछ उस कम्युनिटी की जो कमियां हैं। मैं एक स्कॉलर के नाते मैं हर कोण से उनको देखना चाहूंगी कि जो उनकी अपनी कमियां हैं वो ये हैं कि वो खुद भी अपने खोल से बाहर नहीं आना चाहते। उन्होंने जो एक कवच बना रखा है वो उसके अंदर रहना चाहते हैं कि मेरा यही काम है, मुझे यही करना है। शबनम मौसी जो पोल खोलती वो ये कि जो मांगे हुए भीख के पैसे हैं या नाच गाकर जुटाए गए जो पैसे हैं उससे उनकी रोटी सफिशिएंट नहीं हो पाती, या उनकी जो ऐशो आराम की चीजें हैं वो सफिशिएंट नहीं हो पाती, वो पूरी नहीं पड़ पाती हैं, या फिर उनको लगता है कि ये बहुत ईजी वे है कि मैं यहाँ से पैसे, हम लोग यहाँ से पैसे कमा सकते हैं या पैसे जुटा सकते हैं क्योंकि हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं है। दिल्ली जैसे जगहों पर जहाँ लोग एड्स से बचने के लिए, या बहुत सारे सर्वे रिपोर्ट्स बताती हैं कि लोग एड्स से बचने के लिए उनके साथ जाना चाहते हैं, क्योंकि वो, और बहुत सारे लोगों का ये है कि वो एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं, सेक्स के नाम पे एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं, समथिंग न्यू करना चाहते हैं, उसके लिए भी वो उनके साथ जाना पसंद करते हैं। और यही रीज़न है कि कहीं ना कहीं इनको भी लगता है कि वो इजी है। और ये जो इल्ज़ाम है कि वो सेक्सुअलिटी के लिए जाने जाते हैं या जाने जाने लग गए हैं या कहीं ना कहीं वो उसमें इन्वॉल्व पाए जाते हैं, उसकी वजह से उनको बहुत सारी बीमारियां घेरती हैं। नॉर्मल पब्लिक प्लेसेस में उनको फिर एक्सेप्ट करने में दिक्कत होती है, या हॉस्पिटल नहीं जा सकते, या उनको दवा करने के पैसे नहीं होते, या नहीं खर्च कर पाते वो कुछ इस तरीके का कि अपनी जान बचा सकें या अपनी जान की हिफाजत कर सकें। तो बहुत सारी गद्दियों में ये बातें सामने आई। <clears throat> और जब भी डायरेक्ट आप बात करते हैं उस समाज के लोगों से ना, वो हर बार मैंने पाया है कि वो चीज़ें छिपाते हैं, वो बताना नहीं चाहते। और कितना भी आप सहज होना चाहें, असहज होना चाहें, कैसा भी आप करते हैं, बहुत सारी बातें अभी भी ऐसी हैं जो नहीं खुल सकी हैं। या मेहताब गुरु जो यमदीप में कहते हैं कि हमारे हमने अपनी कोठरी में कोई हॉस्पिटल नहीं खोल रखा है, कोई कि मेरे पास बहुत इंस्ट्रूमेंट्स हैं कि मैं उनका उनको बधिया बना सकूं, मेरे पास मैं कोई डॉक्टर नहीं हूं, मैं कोई सर्जन नहीं हूं कि मैं किसी को बधिया कर सकूं। लेकिन एक जो तीसरी ताली में आता है कि कैसे वो बधियाकरण करते हैं और कितना पेनफुल होता है वो, और उसको करने के प्रोसीजर में वो किस तरह के रिचुअल्स फॉलो करते हैं, वो बहुत ज़्यादा मतलब <clears throat> एक होता है कि कंट्राडिक्टरी दिखने लगता है।
और वो मानना मुश्किल हो जाता है। और ये रिसर्च की बाधा है कि ना आप उनकी वोकेबलरी को समझना चाहते हो, उनकी भाषा को समझना चाहते हो, ना उनकी मानसिकता को समझना चाहते हो, ना उनका मानसिक विश्लेषण करना चाहते हो, ना उनकी समस्या को आप जानने का प्रयास करते हो। मैं सोचती हूँ कि अगर मैं उनको हज़ार और पाँच सौ रुपये, दो सौ, तीन सौ दे दूँ, डोनेट कर दूँ और मैं अपने आप को महान कहूँ, तो ये मुझसे पॉसिबल नहीं, क्योंकि उससे चीज़ें बदलने वाली है ही नहीं। उनकी जो चीज़ें हैं वो ये है कि <clears throat> समानता का अधिकार पहली बात है। दूसरी बात स्वीकार्यता की बात कि जब उनको अपने घरों में, अपने समाज में, अपने माहौल में, अपनी जगह पे जीने का अधिकार दिया जाए। अगर उत्तर प्रदेश में कोई किन्नर बच्चा पैदा होता है, उसको उठा के आप दक्षिण भारत भेज दो, तो कहीं ना कहीं उसके साथ दुर्व्यवहार ही हुआ, उसके साथ अन्याय हुआ। तो हम कहीं हम हमेशा उस अन्याय के भागी बनते रहे हैं। इन जनरल होता है, यूपी का हुआ या पंजाब में पैदा हुआ यूपी में पाया जाता है, या मध्य प्रदेश में पैदा हुआ छत्तीसगढ़ में पाया जाता है, बिहार में पाया जाता है, यहाँ से वहाँ उनका मूवमेंट चलता है। तो उनको अपनी जड़ों से, अपने एटमॉस्फेयर से, अपने पर्यावरण से, अपने लोगों से काटना सबसे बड़ी गलती है हमारी। उनको एज it is स्वीकार किया जाए, जैसे कि आप अपने घर के दूसरे बच्चों को अगर कोई फिजिकली <clears throat> चैलेंज्ड है, डिसेबल्ड है, हम उसको स्वीकार करते हैं कि किसी की आंख नहीं है, किसी को कान में दिक्कत है, किसी के पैर नहीं है, हाथ नहीं है, आप उनको होल लाइफ पालते हो, उनको खड़ा करके रखते हो अपने साथ, उनके साथ खड़े होते हो, आप उनके पक्ष में बोलते हो, उनको फीड कराते हो, लाइफ टाइम उनकी देखभाल करते हो। तो अगर कोई बच्चा शारीरिक रूप से विकलांग है, आप उसको एक्सेप्ट कर सकते हो, तो लैंगिक रूप से जो विकलांग है आप उसको क्यों नहीं रख सकते? वो आपके लिए गाली क्यों हो जाता है? आप उसको सम्मान की नजर से क्यों देखते हो? या अपने अपनी नाक कटते हुए आपको क्यों दिखती है? वो बच्चा कहीं से ऐसे तो आया नहीं है, आप उस सेम प्रोसीजर के थ्रू जैसे नॉर्मल इंसान होते उसी प्रोसीजर के थ्रू वो बच्चा पैदा हुआ, तो आपके दिमाग में ये चीजें कैसे आ जाती है कि आप उनको निकाल के फेंक दो? और दूसरी बात, जो <clears throat> जिस बात को हम विमर्श का नाम देकर उछल ले रहे हैं कि ये किन्नर विमर्श चल रहा है, किन्नर विमर्श चल रहा है, तो ये विमर्श चल ही नहीं रहा है। ये ऐसे हो रहा है कि बहती गंगा है, जितना लोग धो सके हाथ धो लो। एक अजीब तरीके के लोगों की मानसिकता हो गई है कि ये चल रहा है, ये चलन में है, ये बाजार में एकदम दौड़ रहा है, तो इसका आप आराम से शामिल कर लो, लिखो। जो लोग रिसर्च कर रहे हैं उनको लगता है कि कुछ और नया टॉपिक नहीं मिल रहा है तो चलो हम इसी पे काम कर लेते हैं। बहुत सारे लोगों को मैं देख रही हूँ जिनके सिनॉप्सिस मैंने देखे हैं, सिनॉप्सिस इतना दिल्ली विश्वविद्यालय के बच्चों का भी मैंने सिनॉप्सिस देखा, उसमें कुछ लोगों का कि <clears throat> ना तो उनका गाइड उस पर ध्यान दे रहा है, ना वो खुद सही से काम कर रहे हैं, ना उनके पास कुछ कोई नॉलेज नहीं है। एक <clears throat> और है, उनका नाम नहीं लूंगी मैं, और लेकिन उनका सिनॉप्सिस देखने के बाद मुझे ये लगा कि मैं अपनी पीएचडी रिजेक्ट करा दूं, इस टॉपिक पे काम करके मैं फिर इन फ्यूचर गालियां खाऊं या मुझे इन फ्यूचर पछतावा, उससे बेहतर है कि मेरा टॉपिक रिजेक्ट हो जाए, मैं कुछ और नया सोचूं। इतने अजीब, इतने आलसी टाइप के लोग या एक काम चोर लोग जो पैंतीस हजार महीने स्कॉलरशिप लेके पढ़ाई कर रहे हैं और वो लोग काम नहीं करना चाहते, अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकलना चाहते। उनको ये नहीं पता है फलाना उपन्यास का प्रकाशन वर्ष क्या है। मेरे पास व्हाट्सएप आता रहता है कि इसका प्रकाशन वर्ष बता दे, इसका ये बता दे, उसका वो बता दे, ये किन की किताब है। वो आप क्या कर रहे हो? आप टेक्नोलॉजी की दुनिया में हो।
टेक्नोलॉजी आपके सर पे कत्थक कर रही है और आप मुझसे पूछ रहे हो इसका ये क्या है उसका क्या है। आप निकलना नहीं चाहते अपने कंफर्ट जोन से। आपको लगता है कि बस पका पकाया माल मिल जाए आप उसका कर देगा। आप काम नहीं कर रहे हो, आप रिसर्च नहीं कर रहे हो, आप बेड़ा गर्क कर रहे हो उस चीज का। मैं बहुत डिसअपॉइंटेड हूँ। मैंने कई लोगों की एमफिल पढ़ी, कई लोगों का सिनॉप्सिस पढ़ा और वो पढ़ने के बाद मेरे को पछतावा हो रहा है मैंने ये टॉपिक चूज ही क्यों किया। खास करके तब जब मेरे मैं देख रही हूँ कि आगे पीछे ऐसे लोगों की जमात है जो काम नहीं करना चाहते, जो एक कमरे में बैठ के पीएचडी कर लेना चाहते हैं। और हमारे आज, आज के कितने साल पहले जब राग दरबारी लिख रहे थे श्रीलाल शुक्ल, उसमें उन्होंने घास खोरना घास खोदवा नाम दिया था उन्होंने रिसर्च स्कॉलर को। जब वो रंगनाथ बोलता है कि मैं रिसर्च करता हूँ, उसने बोला अच्छा सीधा कहो ना घास खोदते हो। तो मैं मुझे लगता है कि घास ही खोदी जा रही, और वो उन्नीस सौ उन्यासी अस्सी में घास नहीं खोदी जा रही थी, वो अब घास खोदी जा रही है। अब के लोग घास खोद रहे हैं, समलैंगिकता पे काम कर रहे हैं, ट्रांस कम्युनिटी पे काम कर रहे हैं। आपके पास इंफॉर्मेशन ही नहीं कि ट्रांस कम्युनिटी कौन है, थर्ड जेंडर कौन है, आप सबको एक साथ लपेट के काम कर रहे हो। How it is possible? आप एक लेस्बियन को और एक हिजड़ा को एक साथ खड़ा करके आप काम कर सकते हो? कोई समझ नहीं है ना, मेथोडोलॉजी की समझ है ना, <clears throat> पता ही है कि मेथोडोलॉजी है क्या, पता नहीं कोर्स वर्क कैसे खत्म करते हैं, मुझे नहीं पता। मैं बहुत डिसअपॉइंटेड हूँ। बहुत सारे लोगों के सुपरवाइजर ऐसे हैं कि जो उस टॉपिक पे ध्यान ही नहीं देना चाहते, कर क्या रही है कि एक एक कई सारे लोगों के सिनॉप्सिस मैंने एक एक चैप्टर देख के मुझे लगा कि यार क्या काम करेगा ये सामने वाला इस टॉपिक पे, जब इसको खुद ही नॉलेज नहीं कि इसने इसने क्या सीक्वेंस बनाया है, इसने क्या रिसर्च की है, ये क्या रिसर्च क्या करेगा। किताब का नाम नहीं पता, उपन्यास का नाम नहीं पता, कहानी का नाम नहीं पता, पत्रिकाओं का नाम नहीं पता, प्रकाशन की जगह नहीं पता, प्रकाशन का वर्ष नहीं पता, प्रकाशक नहीं पता है, काम क्या कर। जब आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन ही नहीं है तो आगे चल के आप क्या काम करोगे? आप पूछते हो इस, इस उपन्यास की कहानी बता दो मुझे, मेरे पास इनबॉक्स भरा रहता है कि मैं इस टॉपिक पे काम करना चाहता हूँ, मेरी कुछ मदद करो। मैं क्या मदद करूँ जब आपको उस उस व्यक्ति के बारे में, एक एक हिजड़े के बारे में, एक मंगलमुखी के बारे में, एक ट्रांस कम्युनिटी के इंसान के बारे में आपको बेसिक नॉलेज है ही नहीं। मैं आपको क्या हेल्प करूंगी? क्या मैं क्लास वन से आपकी पढ़ाई शुरू कराऊं? कई सारे बच्चे अभी एक सर हैं, उनसे बात हो रही थी, उन्होंने बोला लगभग सत्तर बच्चे काम कर रहे हैं। मैंने बोला उन सत्तर बच्चों में रिलायबल कितने लोग हैं जो काम कर रहे हैं? कितने ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपना घर छोड़ के, अपना अपना कॉलेज छोड़ के, अपनी यूनिवर्सिटी का हॉस्टल का रूम छोड़ के वो बाहर निकले, उन लोगों से मिले हैं, बात किया, उनके बारे में जानते हैं। कई सारे लेखिकाएं ऐसी हैं खड़ी होके वो दस मिनट बिना पेपर पढ़े बोल नहीं सकती, वो किन्नरों पे उपन्यास लिख रहे हैं बकायदा, उनका उपन्यास आप पढ़ोगे आपको उल्टी आएगी, क्या लिखा इन्होंने। ना उनके सेंटेंसेस दुरुस्त है, ना उनकी भाषा दुरुस्त है, ना उसमें कोई प्रूफ रीड किया गया, एज it is जैसे वो गया वैसे छाप दिया गया। वो प्रकाशक की उतनी जिम्मेदारी नहीं जितनी एक लेखक की है। आप एक लेखक के रूप में भी फेल हो, आप एक सोशल वर्कर के रूप में भी फेल हो, और आप एक इंसान के रूप में भी फेल हो। आप एक कम्युनिटी की आइडेंटिटी का बेड़ा गर्क कर रहे हो।
मेरे को बोलना नहीं चाहिए था, मुझे लगता है मैं भी बहुत परफेक्ट नहीं हूँ, लेकिन हाँ जो कमियां गलतियां इस बीच में मैं देख रही हूँ वो चीज़ें मुझे बहुत हर्ट कर रही हैं। एक एक्टिविस्ट थे, उन्होंने बोला कि आप ट्रांस कम्युनिटी को और थर्ड जेंडर कम्युनिटी को अलग अलग नहीं रख सकते हो। ट्रांस कम्युनिटी हमारी एडॉप्टेड आइडेंटिटी है। ट्रांस मतलब गे और लेस्बियन या वो लोग उसके इतर जो सेक्सुअल ओरिएंटेशन रखते हैं वो लोग। ट्रांस कम्युनिटी, मैं अपने अंदर एक लड़की फील कर रही हूँ या मैं अपने अंदर एक लड़का फील कर रही हूँ, उससे पहले जो मुझे आइडेंटिटी दी गई है कि मैं एक लड़की हूँ और मेरा पालन पोषण, मेरी मेरा मेरा समाजीकरण जो कुछ भी हुआ है एक लड़की के तौर पे हुआ है। मैं 18 साल 20 साल की होने के बाद अपने आप को लड़का दिखाना चाहती हूँ, अपने आप को मर्द दिखाना चाहती हूँ, तो वो मेरी एडॉप्टेड बाय चॉइस आइडेंटिटी है। मैं अपने अंदर क्या फील करती हूँ उसके बाद मैं 20 साल बाद मैं लड़ सकती हूँ, लेकिन अगर मैं हारती हूँ तब भी मैं एक लड़की हूँ और मुझे अपने घर की प्रॉपर्टी में या अपने घर में रहने का राइट मिलेगा, मुझे वहां से भगा नहीं दिया जाएगा। लेकिन एक हिजड़ा पैदा होते ही भगा दिया जाता है। ट्रांस कम्युनिटी और हिजड़ा कम्युनिटी का ये अंतर है कि एक लड़का अपने आप को लड़की बताना चाहता है, उसको तब समझ में आता है जब वो 18, 20 साल 22 साल का होता है, जब उसको अपने राइट समझ में आते हैं, वो बोलता है 16, 17, 18 साल की एज में कि वो अपने अंदर एक लड़की फील कर रहा है और वो एक लड़की की तरह रहना चाहता है। अच्छा, बहुत सारे एग्जाम्पल, वो आपकी एडॉप्टेड आइडेंटिटी है। बहुत सारे एनाटॉमी डिपार्टमेंट के बहुत सारे डॉक्टर्स ऐसे कहते हैं कि ऐसे लोगों का हम काउंसलिंग करके भी ट्रीटमेंट दे सकते हैं। मुझे नहीं पता है कि उनका दावा सही है कि गलत है, लेकिन कहीं ना कहीं अगर वो लड़का है और अपने आप को लड़की कह रहा है तब भी वो लड़का है और घर के प्रॉपर्टी में उसके पास राइट्स हैं और डिसीजन लेने का राइट है, अपनी जिंदगी जीने का राइट है। लेकिन एक किन्नर हमेशा एक किन्नर है, पैदा होने के साथ ही वो हिजड़ा है, मरने के टाइम पे भी वो हिजड़ा है, उसकी आइडेंटिटी कभी नहीं बदलती है। जब भी हम सामाजिकता की बात करते हैं या जब भी हम आ, कुछ अधिकारों की बात करते हैं, सम्मान की बात करते हैं, पहचान की बात करते हैं, एक हिजड़ा पैदा हिजड़ा हुआ है, मरेगा तो भी हिजड़ा, और वो जी रहा है तब भी वो हिजड़ा ही है। आप उसको नहीं बदल सकते, ना अपनी मेंटलिटी में, ना अपने समाज में, ना अपने ना उसके अधिकारों में वो आइडेंटिटी खत्म होती है। 2019 का जब प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स बिल आता है तो बहुत आराम से सरकार उनके अधिकारों को लेकर मूव ऑन कर जाती है और सारे कम्युनिटीज को, लेस्बियन को, गे को, बाइसेक्सुअल, होमोसेक्सुअल, हेटेरोसेक्सुअल, किन्नर, सबको एक साथ लपेट के खड़ा कर देती है। और वो ये कहते हैं कि सबके अधिकार एक हैं। कैसे सबके अधिकार एक हैं? एक किन्नर के अधिकार, एक लेस्बियन और गे के अधिकार, अगर वो चाहे एक लेस्बियन या एक गे कैरेक्टर अगर व्यक्ति अगर चाहे तो अपनी आइडेंटिटी जीवन भर छिपा के वो सम्मान का जीवन जी सकता है, लेकिन हिजड़ा अपनी आइडेंटिटी नहीं छिपा सकता है। एक किन्नर या एक थर्ड जेंडर अपनी आइडेंटिटी नहीं छिपा सकता है, उसके बस की बात नहीं है।
उसके पैदा होने के साथ ही वो चीजें उसको हर्ट करने लगती हैं। उसको बता दिया जाता है कि तुम नॉर्मल नहीं हो, तुम एबनॉर्मल हो। जितना ही वो फिजिकली टॉर्चर होता है उतना ही वो मेंटली टॉर्चर होता है। कई बार वो लोग सुसाइड भी करते हैं, जो खबर नहीं बनती है उसका कारण यह है कि वो उस लायक नहीं है कि इतिहास, भूगोल, साहित्य, संस्कृति और कला और समाज में, परिवार में अपना नाम दर्ज करा सके। हम उनको उस लायक नहीं समझते हैं, ना ही हम हमने उनको अभी तक उस लायक समझा है कि वो अपने आप को वहां पे रख के अपने लिए लड़ सकें। बहुत सारे प्राइड्स हो रहे हैं, Chandigarh pride, Delhi pride, Kolkata pride, Bhubaneswar pride, Mumbai pride. क्या होता है इन प्राइड्स में? मैंने देखा है दिल्ली के दो तीन प्राइड्स मैंने अटेंड किए हैं, मैंने देखा है कि उसमें वो लोग आते हैं जो बहुत कैपेबल हैं, बहुत हाई प्रोफाइल पार्लर से वो तैयार होके आते हैं, जो अपने आप को ट्रांस कहते हैं। उनकी तैयारी आप देखिए, कई लोगों का महीने भर का खर्चा उससे निकल जाता होगा, उसमें भी बचता होगा जितने की उनकी एक घंटे की वो तैयारी होती है, उनका मेकअप होता है। तो कैसे कह सकते हैं कि हिजड़ा और ट्रांस कम्युनिटी एक है? ये जो एक डिबेट है, ये सिर्फ डिबेट साइंटिफिक नहीं है, ये डिबेट सिर्फ सामाजिक नहीं है, इसके बहुत सारे पहलू हैं और उनको एक साथ शामिल करके आप बोलते हो कि मैं ट्रांस कम्युनिटी पर रिसर्च कर रहा हूँ, आपको पता भी नहीं होता कि ट्रांस और थर्ड का डिफरेंस क्या है, उनकी सामाजिक मान्यता क्या है, उनकी सामाजिक पहचान क्या है, और सेक्स और जेंडर का जो बेसिक डिफरेंस है आपको वो भी नहीं पता है। और लोग रिसर्च कर रहे हैं, भीड़ कर दिया है, खत्म ही नहीं हो रही है, भीड़ बढ़ते जा रही है, बढ़ते जा रही है। मटेरियल कुछ नहीं आपके पास, नॉलेज भी आपको कुछ नहीं। आप अनुदित साहित्य को भी रिसर्च का विषय बनाते हो जबकि आपको रूल नहीं पता है कि अनुदित साहित्य पर डायरेक्ट काम नहीं हो सकता है। तभी आप काम कर रहे हो और आपका सुपरवाइजर आपके साथ आपको काम करवा रहा है, वो आपका ना चैप्टराइजेशन चेक करता है, ना आपका आपका प्रपोजल चेक करता है, ना आपका रिसोर्स चेक करता है, ना आपका प्राइमरी सेकेंडरी सोर्स चेक करता है। आप काम कर रहे हो, करवा रहे हैं, बाद में जब टॉपिक पास हो जाता है, चीजें ऐसे हो जाती है कि गड्ढ मड्ड हो जाती है, तब आप ये बोलते हो कि मेरा ये काम ठीक नहीं हुआ है या मेरे साथ ऐसा हुआ है, मेरा गलत है, मेरा सही है, मेरे पास इन्फॉर्मेशन नहीं थी, मेरे पास नॉलेज नहीं थी, मेरी चीजें बिगड़ गई। तो रिसर्च के लिए मैं, क्योंकि साहित्य की बात भी करूं, समाज की बात भी करूं या और चीज़ों की बात करूं, मेरा बेसिक जो अभी जो गुस्सा है वो कुछ लेखकों को लेके भी, ये जो आ, कुछ भी लिखे जा रहे हैं और कुछ भी पब्लिश होता जा रहा है, क्योंकि एक अजीब बाजारवाद जो है वो उनको उकसा रहा है कि कुछ भी आएगा क्योंकि इसका चल रहा है। अभी स्त्री विमर्श पे साफ साफ बोला जा रहा है, स्त्री विमर्श पे यार बहुत हो गया, बहुत ज्यादा हो गया, उस पर लिखना पढ़ना भी उतना नहीं, अब तो जरूरत नहीं है, सब एक जैसा दिखने लग गया है। लेकिन क्या मतलब है कि क्या स्त्रियों की प्रॉब्लम खत्म हो गई, क्या दलितों की समस्या खत्म हो गई, क्या आदिवासियों का विस्थापन रुक गया है कि अब उनको लिखना कुछ नया चाहिए? साहित्य बाजारवाद का शिकार होके इस तरीके का हो गया है कि कूड़ा कचरा कुछ भी लिखा जा रहा है वो पब्लिश हो रहा है, उसको खरीदा जा रहा है। हम मजबूर हैं खरीदने के लिए, हमको दिखाना है कि हमने इतनी किताब पढ़ी, लेकिन उस किताब के अंदर क्या है लोगों को नहीं पता है। उस किताब के अंदर क्या आपको फैक्ट मिलते हैं, आर्टिकल डेढ़ डेढ़ पेज के आर्टिकल आते हैं और कहानियां से लिख के वो जा रहे हैं, कोई फैक्चुअल नहीं, कोई रिसर्च पेपर नहीं, कुछ नहीं है।
अरे यार।